मेरा नाम अर्णव नागेश वैद्य है। मैं कक्षा चौथी के टुकड़ी अ में पढ़ता हूँ। मेरे विद्यालय का नाम देवगिरी ग्लोबल एकेडमी है। आज मैं आपको हिंदी दिवस का महत्व बताने वाला हूँ। हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष चौदह सितंबर को मनाया जाता है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने यह निर्णय लिया कि हिंदी केंद्र सरकार का आधिकारिक भाषा होगी, क्योंकि भारत में अधिकार अधिकतर क्षेत्रों में ज़्यादातर हिंदी भाषा बोली जाती थी, इसलिए हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय और इसी निर्णय के महत्व को प्रतिपादित करने तथा हिंदी को प्रत्येक क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरपन से पूरे भारत में चौदह सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्ष 1918 में गांधी जी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में हिंदी भाषा को राजभाषा बनाने का को कहा था। इसे गांधी जी ने जनमानस की भाषा भी कहा था। इसी दिन हिंदी के साहित्यकार राजेंद्र सिंह का पचासवां जन्मदिन था। इस कारण हिंदी दिवस के लिए इस दिन को श्रेष्ठ माना गया था। हिंदी दिवस के दौरान कई कार्यक्रम होते हैं। इस दिन छात्र छात्राओं को हिंदी के प्रति समान सम्मान और दैनिक व्यवहार में हिंदी के उपयोग करने आदि की शिक्षा दी जाती है, जिसमें हिंदी निबंध लेखन, वाद विवाद प्रतियोगिता आदि होता है। लेकिन अगले दिन सभी हिंदी भाषा को भूल जाते हैं। हिंदी भाषा को कुछ दिन और याद रखे, इस कारण राष्ट्रभाषा सप्ताह का भी आयोजन होता है, जिससे यह कम से कम वर्ष में एक सप्ताह के लिए के लिए तो रहती ही है। बोलने वालों की संख्या के के अनुसार अंग्रेज़ी और चीनी भाषा के बाद हिंदी भाषा पूरे दुनिया में तीसरी सबसे बड़ी भाषा है। लेकिन उसे अच्छी तरह से समझने, पढ़ने और लिखने वालों में यह संख्या बहुत ही कम हो रही है। यह और भी कम होती जा रही है। धन्यवाद।